करेंगे दारू पार्टी, ठीक है। तो इसका मतलब यह है क्या, जेंटलमैन होते हुए भी एट लार्ज है, बहुत दूर है, मतलब बेरोजगार है, खाली बैठा हुआ है, गेम खेल रहा है। तो अभी हम जो idiom phrase का जो सीरीज लेके ट्रिक से आए थे वही है, black book का है, ठीक है। आप क्या करें कि इसको 2 से 3 से 4 वर्ड तक आप इसको देखें, अगर लगे कि ये देखने के लायक है, याद हो रहा है, तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहें। अगर लगे कि नहीं इससे अच्छा बेहतर है कि हम खुद पढ़ लें, तो आप खुद पढ़ लें। अगर लगे कि नहीं इससे अच्छा कोई और चैनल में हम देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं। आप स्वतंत्र है इस बात से, क्योंकि नौकरी आपको लेना है, समय आपका है, हम खरीद नहीं सकते हैं, कीमती बहुत होता है। यूट्यूब पर तो अभी हम दूध मुहा बच्चा है, प्लेटफॉर्म तो बहुत बड़ा बड़ा है, है ना। क्लोज टेस्ट पढ़ाते, बड़ा बड़ा प्लेटफॉर्म में हम क्लोज टेस्ट जब पढ़ते हैं ना, तो यहाँ पे लिखा हुआ है ईट, तो यहाँ होना चाहिए T H E I R there. चलिए ये तो पता ही होगा। नेक्स्ट दूसरा में यहाँ होना चाहिए अबांडोन, चलिए ठीक, नेक्स्ट, इस तरह करके आपको तो पता ही ये, तो हम बड़े प्लेटफॉर्म में पढ़े हैं, ठीक है। उम्मीद करते कुछ कुछ प्लेटफॉर्म सही है, है ना, कुछ कुछ बड़ा प्लेटफॉर्म सही है, बाकी नाइन्टी परसेंट टेन परसेंट सही है, नाइन्टी परसेंट हवा में निकाल देता है, ठीक है। तब इंग्लिश से डर वो लोग करा दिया है। चलिए बढ़ते आगे, अगर ठीक लगे तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहे। पहला है ड्रॉप इन अ बकेट, ऊंट के मुंह में जीरा। ड्रॉप का मतलब क्या होता है, एक बूंद, और बाल्टी में एक बूंद खली है। अब ये पानी दिन भर से प्यासा है, नहाने के लिए बैठा है कि साला पानी नहीं मिल रहा, और एक टुपुक से नहीं गिरा। आप बताइए उस क्या होगा, कुछ नहीं होगा। ऊंट के मुंह में जीरा की, इसका मतलब होता है ना के बराबर, एकदम ना के बराबर, कुछ है ही नहीं, है ना। <clears throat> तो वो है बहुत कम। ऊंट के मुंह में जीरा का मतलब क्या, बहुत कम। इतना बड़ा ऊंट का मुंह फाटता है, उसमें एक जीरा रखेंगे तनी बुड़ुक दाना, तो कुछ करेगा, कनिक घुस जाएगा जवड़ा दाना उना में जी बोलम तो आ जाएगा, पता नहीं चलेगा। तो इसका मतलब है कि एक बकेट में खाली ये बूंद है, और जब ये एक बूंद है इसका मतलब है क्या, इसमें कुछ नहीं, शकरकंद कुछ नहीं है इसमें। तो इसका मतलब ड्रॉप इन अ बकेट मतलब ऊंट के मुंह में जीरा नहीं, ऊंट के मुंह में जीरा का मतलब बहुत कम होना, एकदम कम होना, तो इसका होता है बहुत कम। हम लास्ट में क्या करेंगे, इसका मॉक लगा करके देखेंगे, टेस्ट, मॉक टेस्ट। तो थोड़ा सा ना आत्मसंतुष्ट होता है कि शायद याद हुआ कि नहीं याद हुआ, ठीक है। बैठ के रटने से ज़्यादा अच्छा होता है ये याद करना। क्यों? क्योंकि एग्जाम में ज़्यादा कारगर होता है, क्योंकि होता है ना कि रटने के बाद बहुत जल्दी भूल जाते हैं, और ये सब थोड़ा जल्दी याद रहता है फिगर उगर के साथ। और एग्जाम के टाइम में डबल फास्ट, जैसे 10 मिनट का वीडियो अगर इसको डबल फास्ट करेंगे ना, 5 मिनट में ख़त्म, तो रिवीजन करना आसान हो जाता है, एक बार देखे रहते। A drop in the ocean, <clears throat> दोनों सेम है, चाहे तुम एक बाल्टी में एक बूंद डालो या फिर एक पूरा ओशियन में तुम एक बूंद डालो महासागर में, दोनों तो बात सेम है। क्यों? ऊँट के मुंह में जीरा का काम है। अगर हम मान लेते हैं कुआं में एक बूंद अगर पानी गिरा दिए तो हम क्या बोलेंगे दूसरे का, आज कुआं भर के लिया, आज कुआं भर दिए पूरा कचाकच, कितना रहा, एक बूंद डाले, इससे कुछ होगा क्या? पोलियो ड्रॉप है?
एक बूंद दो बूंद जिंदगी के लिए करेगा सब। तो ड्रॉप इन द ओशियन मतलब ऊंट के मुंह में जीरा, मतलब ये भी बहुत कम, तो दोनों तो सेम हो गया है ना, दोनों सेम है ना। A drop in a bucket और a drop in the ocean, दोनों सेम। आगे a fish out of water, एक फिश है, मछली है जो आउट ऑफ वाटर है, पानी से बाहर है। जब हम पानी से उसको बाहर, ये तो गलफड़ा से सांस लेती है, पानी के अंदर गलफड़ा से सांस लेती है ना, पानी के अंदर रहती है और गलफड़ा से सांस लेती है। लेकिन जब पानी से इसको बाहर कर देते तो सांस तो नीचे लेती है, क्योंकि इसका जो सांस लेने का साधन है वो गलफड़ा, लेकिन बाहर निकालने के बाद तो ये खत्म हो जाएगा, मर जाएगा ये। तो इसका मतलब उसके लिए जो परिस्थिति हो तो परेशानी वाला हो जाएगा ना, असहज परिस्थिति हो जाएगा, झेल ही नहीं पाएगा वो बाहर का वातावरण वो। तो इसका मतलब कि एक मछली है जो आउट ऑफ वाटर है, पानी के बाहर है, और जब पानी के बाहर है तो उसका मतलब वो तो छटपटाएगा, परिस्थिति खराब होगा, कठिन मुसीबत आ जाएगा उस पर। और जब कठिन मुसीबत आए वही उसी को बोलते हैं असहज परिस्थिति। क्या बोलते हैं उसको? असहज परिस्थिति। हमको लगा कि थोड़ा सा एग्जाम्पल भी डाल देते तो ज़्यादा अच्छा होता, लेकिन ये पीडीएफ बहुत पहले बना हुआ है इसलिए हम नहीं डाले, ठीक है, और उसका इंग्लिश नहीं लिखे हैं। हम जब नेक्स्ट पीडीएफ बनाएंगे तो हम बोल दिए हैं सबको कि इंग्लिश भी लिख देने के लिए बोल दिए हैं। अब ये पहले का पीडीएफ है इसलिए मैं ऐसा पढ़ा रहा, ठीक है। अ फ्लाइंग विजिट, अच्छा फ्लाइंग विजिट का मतलब होता है संक्षिप्त भेंट, थोड़ी देर के लिए। जैसे नहीं होता है कोई कोई गांव में, जैसे ये बना है एकदम गांव वाला से, ऐसे ही याद रखते हैं। कैसे नहीं बोलता है कि दन से कहीं गए और तुरंत, जैसे मान लेते हैं कि मौसी घर सामने है, आठ किलोमीटर दस किलोमीटर है, ठीक, मतलब अभी बोले कि यार आओ ये मौसी घर से, तो घर में सब आस लगा करके बैठे ले, इतने सांझ ले लगो खा पी के, गया फटाक से जो काम था करके आ गया, तुरंत आ गया। तो मतलब तुरंत खाली भेंट किया, का काम है तो ले पैसा दे ले लो मम्मी दस हजार रुपया देके और तुरंत घर। लेकिन घर में सोच रहा है कि सब खा पी के आराम से आएगा रहेगा। ला वहां घर आने के बाद बोलते हैं को, कौन तर उड़ा ला गली रे, उड़ा ला गया एकदम, मतलब उड़ा ला गया, इसका मतलब क्या, फ्लाइंग करते हुए आ गया, जाए तो एकदम उड़ो लगो है। मतलब मौसी सब बोलते हैं कि आओ है तू उड़ल चल जाए, मतलब आता है और उड़ने खत लगल रहता है हमेशा, कैसे भाग जाए। तो इसका मतलब फ्लाइंग विजिट है, मतलब एकदम उड़ के गया और फट से आ गया। फ्लाइंग विजिट उड़ते उड़ते नहीं, गांव में तो यही बोलता है ना, कहाँ उड़ल जा रहा है, तो उड़ल जा रहा है मतलब संक्षिप्त भेंट, थोड़ा सा भेंट, थोड़ा समय के लिए भेंट, ठीक है। ये हम सोचे थे इंग्लिश लिखेंगे इसमें, इसलिए खाली छोड़ दिए थे, लेकिन हम बोले तो ये पीडीएफ बहुत पहले बनाए थे इसलिए नहीं लिखा, अब का पीडीएफ में सब में इंग्लिश रहेगा। तो फ्लाइंग विजिट मतलब संक्षिप्त भेंट, एक और पीडीएफ होगा इससे बना हुआ। अ फुल्स पैराडाइज मतलब हवाई महल, संभावित परेशानी नहीं जानने पर खुशी की स्थिति। <clears throat> मतलब हवाई महल मतलब हवाई किला बनाना, फुल्स पैराडाइज। फुल्स मतलब क्या होता है? अच्छा फुल्स का मतलब ही मूर्ख होता है, फुल्स मतलब क्या होता है? मूर्ख, फूल। अब यह फुल्स पैराडाइज मतलब हवाई महल नहीं बोलता, हवाई में किला बनाना, हवा में किला बनाना, जैसे अभी नहीं मान लेते हैं कि हम हैं अभी जैसे पढ़ नहीं रहे, पढ़ नहीं रहे फिर भी सोच रहे काश सीजीएल में एक्साइज इंस्पेक्टर होता, जीएसटी इंस्पेक्टर होता तो हम ये करते, वो खाली हवा में महल बना रहे और बैठल कहाँ है, तो बाहर फोन लेकर के किसी और के पास शॉर्ट्स देख रहे। अरे पढ़ेंगे तब तो होगा। तो खाली हवाई में महल बनाना मतलब संभावित परेशानी नहीं जानने पर खुशी की स्थिति की, ये भी नहीं जान रहे कि रिजल्ट के बाद क्या हाल होने वाला है, लेकिन सीधे रिजल्ट पर मतलब क्या होगा वो सोच रहे हैं, रिजल्ट क्या होगा ये नहीं सोच रहे। ठीक है, तो इसको बोलते हैं फुल्स पैराडाइज। इसका मतलब हम क्या है, मूर्खी हैं, मूर्ख हैं, इसीलिए हवाई महल बना रहे हैं। मतलब केवल एक तरह से बोले तो हाउस ऑफ कार्ड है ना, जो सुरक्षित नहीं है ऐसा। तो हवाई महल यानी संभावित परेशानी नहीं जानने पर खुशी की स्थिति। मान लेते हैं कि कोई, अभी हम मान लेते हैं कि तीन चार गो आदमी है, बोला कि चल चोरी करते हैं, बोला मजा मजा में तो चोरी कर लिए, लेकिन हवाई महल अरे साला ये चुरा के बेचबे तो हमके पास इतना पैसा हो जाएगा, और इतना पैसा हो जाएगा तो हम ये खरीदेंगे तुम वो खरीद लेना। लेकिन ये नहीं जान रहा है कि जब पकड़ा जाएंगे तब क्या होगा। मतलब संभावित परेशानी नहीं जानने पर खुशी होना, प-, परेशानी उसको पता ही नहीं है कि पकड़ाएंगे तो क्या होगा, सीधा सोच रहे अरे साला एकदम मस्त लूना लेंगे और बुलेट जैसे चलाएंगे, ठीक है, टू व्हीलर को फोर व्हीलर बना के रखेंगे। मतलब खाली सोच रहा है कि हम क्या करेंगे, लेकिन ये नहीं सोच रहा पकड़ाने के बाद होगा क्या। तो संभावित परेशानी नहीं जान रहा है, इसीलिए तो खुशी की स्थिति है उसके पास, तो इसको बोलते हैं fool's paradise. Next, a gentleman at large, बेरोजगार आदमी जिसके पास कोई काम नहीं, बेरोजगारी की दर। एक जेंटलमैन है, बहुत अच्छा आदमी है, जेंटलमैन है, है ना, हमेशा अच्छा से रहता है, पैसा कौड़ी कुछ कुछ है, काम कुछ नहीं करता है, एट लार्ज है जो बहुत दूर है। एट लार्ज मतलब बहुत दूर होना किसी चीज से, एट लार्ज मतलब किसी चीज से दूर है। तो एक जेंटलमैन है जो बहुत दूर है किसी चीज से, तो अब जेंटलमैन हो करके अगर तुम दूर है, पढ़ा लिखा हो करके अगर किसी चीज से दूर है, तो वो एक ही चीज हो सकता है और वो है बेरोजगारी। पढ़ा लिखा और जेंटलमैन होकर के अगर एट लार्ज है, दूर है, तो इसका मतलब एक ही चीज है, और वो एक चीज होता है खाली बेरोजगारी बस। अगर रोजगार है इसका मतलब तुम दूर ही नहीं है, तुम किसी और के करीब जा रहा है, लक्ष्य के करीब जा रहा है। लेकिन जेंटलमैन अच्छा पढ़ा लिखा अच्छा खासा सब कुछ हो करके अगर तुम दूर है तो एक ही चीज है, वो बेरोजगारी है। तो अ जेंटलमैन एट लार्ज मतलब बेरोजगार आदमी। अब ये क्या है, बेरोजगारी तो है। अब ये जेंटलमैन है, बहुत अच्छा से है, पढ़ा लिखा है, सब कुछ है, इसके पास पैसा कौड़ी है। पैसा किस लिए, हम कैसे जान गए कि इसके पास पैसा हो सकता है भिखारी नहीं, फाटल पैंट पहन ले, इसलिए पैसा है इसके पास। हबकल सेब वाला इसके पास लैपटॉप है, हबकल है ना यहाँ, हबकल सेब वाला लैपटॉप है, इसका मतलब रईस है। और जो अमीर है लेकिन बेरोजगार है, घर से पैसा लेगा और यहाँ जाकर के क्या करेगा, आज करेंगे पार्टी, करेंगे दारू पार्टी, ठीक है। तो इसका मतलब यह है क्या, जेंटलमैन होते हुए भी एट लार्ज है, बहुत दूर है, मतलब बेरोजगार है, खाली बैठा हुआ है, गेम खेल रहा है सब्जी वाला। आ गोल्डन मीन का मतलब होता है बीच का रास्ता। आ गोल्डन मीन मतलब बीच का रास्ता। बोलते हैं देखो मेरे पास, हम ऐसे याद रखते हैं, हम दो चीज पाए हैं, क्या क्या पाया, एक डायमंड है और एक सिल्वर है, चांदी है, बता तुम कौन सा लेगा। दो आदमी है, ठीक है, बोला कि एक गोल्डन है और एक सिल्वर है, बताओ दो ही है मेरे पास, एक सिल्वर का लड्डू पाए हैं, सिल्वर मतलब सोना का एक गोल गोल पाए हैं और एक डायमंड पा लिए, तो बताओ कौन सा लेगा। हम लोग दोनों तो गए थे साथ में घूमने के लिए। तो बोला एक काम करो कि ये अगर तुम डायमंड रख लेगा तो बहुत महंगा है, और अगर हम सिल्वर रख लेंगे तो बहुत सस्ता है। हम लोग में दोस्ती गहरा है, पैसे के चलते हम नहीं चाह रहे हैं कि दरार आ जाए। अगर सिल्वर तुम रखेगा डायमंड हम रखेंगे तब भी होगा। एक काम करते हैं, डायमंड को बेच दो और सिल्वर को भी बेच दो और दोनों से सोना खरीद लेते हैं, और सोना आधा तुम रख लेना आधा हम रख लेंगे। मतलब बीच का रास्ता गोल्डन निकला, गोल्ड निकला। बीच का रास्ता क्या निकला? गोल्ड, सोना। और बीच का रास्ता जब गोल्ड निकला तो golden mean, a golden mean मतलब बीच का रास्ता, और गोल्डन मीन मतलब बीच का रास्ता। ये गोल्डन कलर का टोटल है और यहाँ बीच का रास्ता बना दिए हैं, ठीक है। ये फिगर दिमाग में फिट होता है, अरे गोल्डन मीन का कलर, अरे सोना जैसा था उसका कलर जंगल का, और बीच का रास्ता था। और नहीं तो सबसे ट्रिक अच्छा था, डायमंड पाए सिल्वर पाए, दोनों को बेचो साला गोल्ड ले लेंगे, तो बीच का रास्ता कौन निकला? गोल्ड। तो गोल्डन मीन मतलब बीच का रास्ता। गुड सेमेरिटन का मतलब होता है मददगार व्यक्ति, अच्छे लोग, है ना। गुड सेमेरिटन मतलब अच्छे लोग, अल्ट्रुइस्टिक लोग। तो अ गुड सेमेरिटन, अच्छे लोग, मददगार व्यक्ति। अब गुड मतलब अच्छा, सेमेरिटन का मतलब होता है पढ़े लिखे अच्छे इंसान जो दूसरे को मदद करते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पानी से ये भींग रहा है, अकेले खड़ा है, ये छाता इसको दे दिया है कि लो तुम, तबीयत तुम्हारा खराब है और खराब ना हो जाए इसलिए। अब ये गिरा हुआ है, खा रहा है ये, ठीक है। अब ये गया मांगने के लिए, एक अटी हमको दो। बच्चा सब ये करता है कि एक कुरकुरे दो, दो को दे दो, है ना। अब दो को इसको देगा तो इसके साथ बैठ जाएगा। आए हमार मम्मी, हमार मम्मी जब दतो ना तो हम तोरा दबो, ठीक, ऐसे करके बोलेगा ये, हैं। जब मेरे मम्मी देगी तो हम तुमको भी देंगे दो गो, ठीक, तुमको तीन को देंगे, ग्यारह दो, ऐसे करके खाएगा। मतलब ये लोग बहुत अच्छे होते हैं, है ना। तो गुड सेमेरिटन मतलब मददगार व्यक्ति, ये अभी देगा तो बाद में पता नहीं ये दे नहीं, है ना, चंगा जात बच्चा, तो मददगार व्यक्ति। आ ग्रीन हॉर्न, अनुभवहीन व्यक्ति। ग्रीन हॉर्न का मतलब क्या है? ग्रीन मतलब होता है हरा और हॉर्न मतलब होता है सींग, ठीक। तो जब कोई चीज चाहे बछड़ा हो चाहे बकरी हो, जब छोटा सा रहता है ना तो उसका जो सींग निकलता है वो आप गौर कीजिएगा ब्लैक नहीं होता है, है ना, ब्लैक नहीं होता है। शुरू में जब निकलता है तो ग्रीन ग्रीन होता है, और जब बच्चा है इससे निकलना स्टार्ट होता है सींग तो ग्रीन होता है। उस समय तो उसको कुछ पता ही नहीं होता, अनुभव होता है। जब कोई बछड़ा जो है वो धीरे धीरे बड़ा होता है और उसका जब सींग निकलना स्टार्ट होता है तो वो हरा होता है, तो उस टाइम तो अनुभवहीन है, और जब वो बड़ा होकर के जब ब्लैक हो जाता है तब वो अनुभव प्राप्त करता है, ठीक है। तो इसका मतलब बच्चे से होता है ग्रीन हॉर्न, हरा सींग हो जाता है। शुरू में हरा सींग होता है, चाहे बकरी हो चाहे बछड़ा हो चाहे भैंस हो चाहे काड़ा, ठीक है, शुरू में हरा होता है और बाद में धीरे धीरे वो सीखता है। तो ग्रीन हॉर्न मतलब अनुभवहीन व्यक्ति, तो हरा सींग है, अभी अभी हरा सींग है मतलब अच्छा अभी हरा सींग है मतलब अभी बढ़ना स्टार्ट हुआ है, और बढ़ना स्टार्ट हुआ मतलब अभी अनुभवहीन ही होगा, क्या अनुभव होगा उसको जिंदगी के बारे में, बच्चा है जहां पर तहां कूदेगा।
आगे हेयर्स ब्रेथ, बहुत बारीकी के साथ विवरण। हेयर्स ब्रेथ का मतलब क्या होता है? हेयर्स मतलब बाल, ब्रेथ मतलब उसकी चौड़ाई। नहीं बोलता है साला आज बाल बाल बच गए, बाल बाल बच गए मतलब एक बाल खाली वहां नहीं होता, एक बाल घुस गया था मतलब उतना ही बचे। बाल बाल बच जाना का मतलब यही होता है। हेयर्स ब्रेथ का मतलब जितनी बाल की चौड़ाई है उतने अंतर से बचे हैं। नहीं बोलता है साला आज तुम बाल बाल बच गए यार, बाल बाल बच गए मतलब कौन चीज, एक बाल अगर घुस भी जाए, एक बाल के जितना तुम्हारे अंतर बस और तुम्हारे में दूरी था, एक बाल का अंतर, नहीं तो फिर रगड़ा गया रहता। तो हेयर्स ब्रेथ मतलब बहुत बारीकी के साथ विवरण करना, बहुत बारीकी से एकदम बाल बाल बच बच के काम करना, तो बहुत बारीकी ऐसे ऐसे याद रखते हैं। हेयर्स जब हम लोग बनाते हैं तो बहुत वो बारीकी से काम रखते हैं। ये देखिए, ये ये जीव जो निकाला है ये अपने नहीं निकाला है, ये डिजाइन बनाने के चक्कर में खुद निकलता है, है ना। कोई कोई बैडमिंटन ऐसे करके मारता है, ये भी तो मारेगा ना जीव निकाल के। कभी कभी नहीं, कोई चीज बहुत बारीकी से करना होता है ऐसे करके करता है ना, तो वही चीज है, बहुत बारीकी के साथ विवरण। अब ये तो पढ़ लिए, अब इतना पढ़ने के बाद थोड़ा आत्मसंतुष्टि होना जरूरी है कि साला याद हो लोग ना यार, याद हुआ कि नहीं। तो मैच द फॉलोइंग करते हैं। A drop in a bucket, एक बाल्टी था, बाल्टी में एक बूंद पानी था, क्या था? कुछ नहीं, बहुत कम था, ऊँट के मुंह में जीरा ही था, बहुत कम होना। A drop in the ocean, महासागर में एक बूंद, वो भी बहुत कम है। A fish out of water, एक मछली जो पानी से बाहर निकाल दी, मतलब वो परेशानी में है यार, क्योंकि सांस नहीं ले पाएगी, असहज परिस्थिति है उसके लिए। अ फुल्स पैराडाइज, फुल्स का मतलब होता क्या है? मूर्ख। और मूर्ख व्यक्ति क्या होता है, कभी भी परिणाम का नहीं सोचेगा क्या होगा, चौराक भाग जाओ बस। तो इसका मतलब होता है संभावित परेशानी नहीं जान रहा और अभी भी खुश है, ठीक है, खुशी मनाने की स्थिति, फुल्स पैराडाइज। फ्लाइंग विजिट नहीं बोलता था कोतर किस तरह गया था रे, उड़ल गया उड़ल आ गया, मतलब थोड़ा तनी देर रहे होंगे, इसका मतलब थोड़ी सी भेंट किए होंगे, बहुत कम, संक्षिप्त भेंट किसी से। जेंटलमैन एट लार्ज, एक जेंटलमैन जो कानून, एट लार्ज मतलब बहुत दूर है और अच्छा आदमी है, जेंटलमैन है, पढ़ा लिखा है, और पढ़ा लिखा आदमी दूर है इसका मतलब एक ही चीज है, वो है बेरोजगारी, बेरोजगार आदमी, ये हो जाएगा छह हो जाएगा ना। गोल्डन मीन, हम बोले एक डायमंड पाया था एक सिल्वर पाया था, बीच का रास्ता गोल्ड निकाल दिया, बेच करके सोना बना दिया, तो गोल्डन मीन मतलब बीच का रास्ता। गुड सेमेरिटन, सेमेरिटन मतलब अच्छे लोग होता है, गुड मतलब गुड मतलब अच्छा, सेमेरिटन मतलब अच्छे लोग जो मदद करते हो ना, बच्चा नहीं कुरकुरे मांग रहा था, तो गुड सेमेरिटन मतलब जब गुड मतलब अच्छा आ गया तो वो अच्छा कौन है इस वर्ड में, मददगार है, अच्छा व्यक्ति है, ये पॉजिटिव सेंस देगा। ग्रीन हॉर्न, हरा सिंह निकल रहा था ना, भैंस काड़ा हो, बछड़ा हो, बकरी हो, छोटा बकरी बच्चा हो, मेमना, तो वो लोग क्या है, शुरू में तो अनुभवहीन रहेगा, बच्चा है तो अनुभवहीन है, उन लोग को क्या पता।
ये नौमा हो जाएगा। A hair's breadth, hair's breadth मतलब बाल की चौड़ाई, इतना बाल बाल बचना, एकदम बारीकी से काम करना, काटना, है ना। तो हेयर्स ब्रेथ मतलब एकदम बारीकी से काम करना। बाल काटता है तो कितना भयानक बारीकी से काम करता है, एक कटे कैंची लेके इसे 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 छुरा से छोलेगा धीरे धीरे, है ना, ताकि कट ना जाए, बहुत बारीकी से काम करता है वो लोग। ये था पूरा वर्ड, ठीक। उम्मीद करते हैं कि ये जो है वो बहुत अच्छे से याद हुआ होगा। मॉक टेस्ट आप मेरे से पहले लगा लिए होंगे। उम्मीद करते हैं कि सेशन ठीक लगा होगा। अगर ठीक लगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहें।